Hello everyone, I welcome you all in Gangotri Group of Schools. I am Vishal Tyagi, Faculty of Mathematics. तो बच्चों अभी हम नेक्स्ट लेक्चर पे आते हैं। नेक्स्ट टॉपिक इज, मतलब टॉपिक तो वही है जो हमने लास्ट में पढ़ा है, सेक्शन फॉर्मूला, ठीक है। अब उसका थोड़ा सा यूज देखते हैं कि कैसे इस चीज को अप्लाई कराया जाता है इस चैप्टर में। तो देखिए जैसे कि यहाँ पे दिया गया है, if G is the centroid of a triangle this ABC, then ऐसा बनेगा figure, then, uh, we have to prove that AD is equal to 0, sigma of AD. Sigma of AD का मतलब आप जानते हैं जब सिग्मा इस टाइप से यूज किया जाता है जिसकी अपर और लोअर लिमिट नहीं होती, तो वो जस्ट एक पैटर्न को शो करता है। इसका मतलब AD plus BE plus CF वो जीरो होगा, ठीक है। मतलब it represents what, vector AD, vector सही है ना, तो vector AD, vector BE and vector C, uh, C के साथ F, CF is zero। इसका मतलब ये है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसी को प्रूव करने जा रहे हैं। देखो ध्यान से देखो, जैसे ट्रायंगल है, अब मैं इनकी ना डायरेक्शन ले लेता हूँ। AD मतलब A से D, ये ऐसे, ये ऐसे, ठीक है। अब इनकी भी ले लेते हैं, चलो डायरेक्शन ऐसे मान लिया, जो साइड्स हैं, इसका नाम है BC, इसका नाम है CA और इसका नाम है AB, साइड का नाम, ठीक। तो अब मैं इसकी हेल्प से प्रूव करने की कोशिश करता हूँ कैसे। अच्छा मुझे पता है ये कौन है, मीडियन है, राइट। तो मीडियन क्या करती है, सामने वाली जो साइड है उसको वन बाई टू पार्ट में डिवाइड करती है, राइट। तो मैं क्या करने जा रहा हूँ, देखो ध्यान से बिल्कुल। या तो देखो एक काम है, या तो हम ऐसा कर सकते हैं, ठीक है, मेरी बात को समझे, या तो हम ऐसा कर सकते हैं, एक पॉइंट कहीं ओरिजिन लेट कर सकते हैं, कहीं पे भी एक पॉइंट ओरिजिन लेट कर लेंगे और उसके हेल्प से भी ये क्वेश्चन सॉल्व किया जा सकता है, मैं करवा सकता हूँ। लेकिन दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका क्या है कि भाई ऐसा कर लेते हैं, देखना ध्यान से, इस ट्रायंगल को ऑब्जर्व करो, triangle ADB, triangle ADB, ठीक है। तो उसमें आप बोल सकते हो कैसे कि जो AD है ना, AD वो किसके इक्वल होगा, AD, तो A से लेके D तक जाओ, मतलब AB प्लस BD होगा कि नहीं, AB प्लस BD के बराबर होगा, ऑल राइट, नो प्रॉब्लम। तो AD is nothing but AB plus BD, okay. और क्या, वेट, ठीक है। अब बीडी को मैं क्या लिख सकता हूं बेटा? बीडी को मैं लिख सकता हूं, जो बीडी होगा वो होगा one by two of B C, one by two of बेटा बी सी। तो मैंने इसे ऐसे लिख लिया, A B plus one by two of B C. All right, ठीक है। ये हुई बात किसकी, ए डी की। ऐसे ही बी ई लिखने जा रहा हूं तो आप समझ सकते हैं क्या आने जा रहा है। <clears throat> तो बी, तो बेटा बी ई मतलब यहां से लेके यहां तक ऐसे जाओ, बी से लेके ई तक ऐसे जाओगे तो इसका नाम बी ई आ गया, और ऐसे जाओगे तो क्या आ जाएगा, B C plus C E. B C देखो एरो इधर है, इसका एरो इधर है, तो बी सी प्लस सी ई। और सी ई को क्या लिख सकता हूं भाई, मीडियन है, हाफ करती है साइड को, तो हाफ ऑफ सी ई है ना, तो सी ए लिखना चाहिए, सी ए। ये भी सही लिखा है ना, एक बार देख लूं, B C half of B C, बिल्कुल सही है। ओके, अब next C F, okay C F, बेटा सी से एफ तो ऐसे जा रहा हूं मैं, ऐसे या ऐसे चले जाओ, मर्जी है, मैं ऐसे जा रहा हूं। सी एफ मतलब सी ए और ए एफ, तो बेटा सी ए प्लस ए एफ, और बेटा ए एफ को मैं लिख सकता हूं क्या, half of the side one by two of A B, one by two of A B, क्योंकि मीडियंस हैं, ठीक है। ओके, अब मुझे प्रूव करना है कि इसका सम जीरो होगा, तो बेटा आ जाइए यहाँ पे, यहाँ पर आ जाइए, मैं वैल्यूज रख रहा हूं इनकी सभी की, vector A B plus one by two of this, फिर B C plus one by two of C A plus C A and plus one by two of A B. अच्छा, एक बात तो हमें कंफर्म है कि अगर <clears throat> तीन वेक्टर्स एक ट्रायंगल फॉर्म करते हैं तो उनका सम जीरो होता है, ठीक है। सम, सम मतलब जैसे जिस पॉइंट से चलो उसी पे आओ। अगर तो जैसे मैं बी से चलता हूं तो मैंने कहा B C vector plus C A vector plus A B vector zero होगा, ये तो बहुत अच्छे से जानते हैं। B C C A A B triangle form हो रहा है, जीरो होगा। ऑलराइट, क्लियर, ठीक है। तो, अ, देखो ध्यान से, इन्हें एक साथ उठाओ, इन्हें एक साथ लो, तो ये क्या है, A B B C C A, और ये बाकी क्या है, one by two of A B, ये देखो A B B C and C A.
and this is what 0, this is what 0, hence it is 0 बच्चों। तो ये प्रूव हो गया है कि जो मीडियंस हैं, ठीक है, वर्टेक्स से लेके जो मिड पॉइंट है उस तक के जो Vectors हैं A D B E C F का सम, इन Vectors का सम हमेशा 0 होगा। And similarly A G, A G, A G का मतलब समझ लो ए जी ओ जी, लो जी सुनो जी, ठीक है, लो सुन लो फिर ए जी, ऑल राइट। तो बेटा ए जी एंड फिर ओ जी तो नहीं है, A G and then B G and then C G equal to 0, ये मुझे प्रूव करना है, ठीक है। तो मैंने लेफ्ट हैंड साइड उठा ली, मैंने चलो लेफ्ट हैंड साइड को देखते हैं। ए जी, ए जी को मैं लिख सकता हूं two by third of A D, क्या two by third of A D. B G को लिख सकता हूं two by third of what, B E, okay, ये बी ई है, B E, okay. And the next one is C G, C G को लिख सकता हूं two by third of C F, two by third of C F, that is, uh, that is not equal to 0, it is to be proven. Two by three को मैंने लिया कॉमन और जी, and we know very well it is 0, ऊपर प्रूव किया है भाई, A D B E C F, A D B E C F, यही तो प्रूव किया है अभी 0, तो इसका मतलब ये भी बेटा 0 हो गया। ऑल राइट बच्चों, तो आप एक ट्रायंगल में याद रखेंगे ये जो मीडियंस है इनका सम, अच्छा डायरेक्शन का याद रखना बहुत ज्यादा जरूरी है, ऐसा नहीं कर सकते आप कि, अ, A D plus E E B plus C F is equal to 0, ऐसे ही कुछ भी बोल दिया, नहीं, डायरेक्शन पर्टिकुलर। या तो आप ऐसे लो डी ए तो फिर इधर लोगे बी ई, फिर इधर लोगे एफ सी, इनका सम 0 होगा, या ए डी तो फिर बी ई फिर सी एफ, वर्टेक्स से लेके साइड तक जाना है तो इनका सम 0 होगा। तो डायरेक्शन का भी याद रखें, ऐसे नहीं कि कुछ भी लिख लो और सम 0 आ जाएगा। ऑलराइट बच्चों, तो I hope this is clear to all of you. अच्छा, अब यहीं पे मैं एक और थर्ड चीज, अ, बता देता हूँ कि मान लेते हैं ट्रायंगल के ना अंदर कहीं पे भी कोई पॉइंट हो, ठीक है, तो कहीं पे भी अगर कोई पॉइंट हो तो वो कैसे रिएक्ट करता है उसे भी मैं बताता हूँ। पहले इसे कॉपी कीजिए।
ओके, तो बच्चों अब आ, मैं जो बता रहा था कि कोई भी अगर अंदर कोई भी पॉइंट हो, ठीक है, तो उनके लिए अलग-अलग रिजल्ट आते हैं सबके लिए। ऑलराइट, तो जैसे अभी तो हमने सेंट्रोइड की बात की, अभी हम सरकम सेंटर, इन सेंटर, इनकी भी बात कर लेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले आप ये समझिए, अगर दिया जाता है, मान लेते हैं, या मैं एक पॉइंट लिखवा देता हूं कि if sigma of k times of O A, ठीक है, is equal to zero and is equal to zero, where, इसका मतलब समझ लो पहले, इसका मतलब है O A O B O C is equal to zero, ठीक है, where A B C are vertices of triangle, ठीक है बच्चों, क्या ए बी सी जो है वो कौन है, वर्टिसेस ऑफ ट्रायंगल, ट्रायंगल के वर्टिसेस हैं। Alright, and O is a point lying inside the triangle, lying inside the triangle. Alright, तो O एक ऐसा पॉइंट है जो कि ट्रायंगल के अंदर लाई कर रहा है, ठीक है। तब मैं क्या बोलूंगा कि, अ, दिस, ये k है, कोई भी नंबर हो सकता है ये, this k times of O A या k 1 भी हो सकता है, ठीक है, is equal to 0 if and only if, अच्छा एक और चीज, sorry, if A B C are, are not collinear, ठीक है, मैं एक ही में दो चीज बता रहा हूं, ठीक है। पहले तो मैंने जबकि मेंशन कर दिया ABC are vertices of triangle, तो obviously they are non collinear, ठीक है, लेकिन फिर भी मैंने लिख दिया यहाँ पे भी कि if ABC are not collinear then, then this is equal to 0 if and only if O is centroid of triangle, ठीक है। तो साफ सी बात है, एबीसी तीन पॉइंट हैं जो कि कोलिनियर नहीं है, तो वो एक ट्रायंगल तो फॉर्म करने जा रहे हैं, ठीक है, उन्हें तीनों को मिलाओगे तो एक ट्रायंगल बनेगा। अब ये चीज अगर जीरो है तो आप समझ जाएं, एकदम से समझ जाएं, जो ओ है वो कौन होगा, वो होगा सेंट्रोइड। अब ये के का क्या मतलब है, कुछ लोग कंफ्यूज होंगे, तो it is nothing but K को सिग्मा से बाहर लेके आ सकते हो, ये अगर जीरो चीज है तो ये सिर्फ और सिर्फ तभी पॉसिबल है जब ओ क्या होगा बेटा, सेंट्रोइड ऑफ ट्रायंगल। ये बात ध्यान रखें। ऑलराइट, तो इसे लिखो, फिर आगे बढ़ते हैं जल्दी। ओके, बच्चों ये दो रिजल्ट आप ध्यान दें, एक तो मैंने अभी डिस्कस किया है, दूसरा जो है वो भी डिस्कस करेंगे। देखो sigma of P A equal to zero, ठीक है, in any triangle A B C क्या है, वर्टिसेस, ठीक है, और पी, पी कौन है, P a point lying <clears throat> inside the triangle, ठीक है। वैसे इनसाइड <clears throat> ना भी मेंशन करूं तो कोई भी पॉइंट हो, कहीं पे भी हो, ये चीज कब पॉसिबल होंगी वही मैं अभी डिस्कस कर रहा हूं। तो मैं क्या कह रहा हूं, जो P है मैंने बोल दिया जस्ट कि a point lying inside the triangle, अगर ना भी हो, अगर P इनसाइड द ट्रायंगल ही ना हो, बाहर भी हो, तब भी यही आंसर आएगा। अगर मतलब सॉरी, अगर ये मेंशन ना करूं तब भी सेम ही आंसर आएगा। आंसर क्या आएंगे वो देख लो। देखो जैसे <clears throat> लिखा है सिग्मा पी ए वेक्टर, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब एक पॉइंट है P, I don't know where it is, लेकिन P A P B P C will be equal to zero, P A plus P B plus P C will be equal to what, zero. अब इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, एक पॉइंट है P, I don't know where it is, लेकिन हाँ मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ कि OP minus OE, OP minus OA, O क्या है, ओरिजिन, कहीं पे भी हो। ये देखो ए बी सी, ये तो जैसे भी होंगे। अब पी कहीं पे भी कोई पॉइंट है, लेट से, मुझे नहीं पता इसके बारे में ज्यादा, ऐसा कुछ है, ये मीडियन हो, आई डोंट नो। अब मैंने एक ओरिजिन मान लिया, कहीं पे भी लो, बाहर ले लो अंदर ले लो, तो ये ओ ए हो जाएगा, ये ओ सी, ये ओ पी, ये O B, you know very well कैसे हम इसे ट्रीट करते हैं। ऊपर मान लो इसे, ये ओ जो है वो हवा में है, ठीक है, उससे कनेक्ट हो रहे हैं। तो मैं क्या कह रहा हूं, जो पी ए होगा, जो पी से ए होगा वो क्या होगा, O P minus O A. एक ट्रायंगल बन रहा है ना ये, O A P, O A P एक ट्रायंगल है, तो उस पर अगर सॉल्व करोगे आप तो ऑब्वियसली पी ए होता है O P minus O A, क्योंकि क्या होता है पी ए, एक मिनट रुको, एक मिनट, एक मिनट बेटा, पी ए ये नहीं आएगा, थोड़ा ओ ए माइनस ओ पी आएगा, O A minus O P, क्या फाइनल माइनस इनिशियल, ठीक है ना। तो ये फाइनल पॉइंट है, ये इनिशियल। तो क्या होता है कि, अ, position vectors of final minus position vector of initial. और पोजीशन वेक्टर क्या होता है कि उसे उस पॉइंट को ओरिजिन से जोड़ दो, वही पोजीशन वेक्टर है। तो ओ ए बोलने से क्या मतलब है? Position vector of A. O P बोलने से क्या मतलब है? Position vector of P. Similarly इसे मैं लिख सकता हूं O B minus O P and O C minus O P, ये इक्वल टू जीरो है। तो यहाँ पे आप देखो ध्यान से क्या आ गया, O P O B O C is equal to three times of O P vector. तो बेटा O P vector is nothing but O A O B O C divided by three, divided by three, ये हो गया। तो इसका मतलब पी कौन है, यहां से पता चल रहा है कि पी कौन है। देखो ओ पी कौन है, position vector of A, let's say it is A, ये मान लिया बी, ये मान लिया सी। मान लेते हैं इस पॉइंट का पोजीशन वेक्टर ए है, इसका बी, इसका सी। तो A plus B plus C कौन होता है, बाय थ्री। सेंट्रोइड क्या होता है, सही है ना। तो यहां से मुझे पता चल गया कि जो पॉइंट पी है वो कौन है, सेंट्रोइड। ऑलराइट बच्चों, ये तो सेंट्रोइड के बारे में मैंने बता दिया। अब मैं नेक्स्ट इस पे बात करूंगा, इसे जल्दी से उतार लूं। ओके, तो बच्चों आ, ये देख रहे थे हम A P A vector is equal to zero. तो इसका क्या मतलब है देख लेते हैं। देखो इसका मतलब है कि A P A B P B and C P C is equal to zero. जहां पे ए बी सी कौन है बेटा, ए बी सी है length of sides of triangle, और पी जो है वो एनी पॉइंट है। P is what, any point. Inside और आउटसाइड मैंने बताया था, कुछ खास अंतर नहीं पड़ता है, तो सेम ही हम मान सकते हैं इसे। ओके, यहाँ तक मेरे ख्याल से क्लियर है। अब यहाँ पे भी वही काम करने जा रहा हूं मैं, O A minus O P and इसको क्या लिख सकता हूँ, O B minus O P. ये तरीके सीखें, ये ध्यान रखें। एंड सी ये क्या होगा, ओ सी माइनस ओ पी। वही है, पोजीशन Vectors लिख दिया मैंने। पी ए को क्या लिख सकता हूँ, position vector of A minus position vector of P. तो ये आ गया, तो ये आएगा A O A vector, B O B vector, C O C vector is equal to जो नेगेटिव साइन वाले हैं ना उनको उधर लेके जा रहा हूँ, और OP उनमें कॉमन आ जाएगा। देखो तो यहाँ बचेगा A plus B plus C and OP। इसे डिवाइड कर दो तो finally we have A O A vector, B O B vector and C O C vector upon A plus B plus C. और मेरे ख्याल से ये तुम्हें समझ आ रहा होगा कि क्या है ये। अ, याद होना चाहिए। जैसे एक ट्रायंगल है, मान लेते हैं ये ट्रायंगल है, एक्स वन वाई वन इसके कोऑर्डिनेट्स है, याद होगा, याद करा रहा हूँ। मान लो इस साइड की लेंथ ए है, इसकी लेंथ बी है, इसकी लेंथ सी है, तो इन सेंटर क्या होता है, A x one B x two C x three divided by A plus B plus C and A Y one B Y two C Y three divided by A plus B plus C. ये होता है सिंपल, ठीक है। तो बिल्कुल बात खत्म हो जाती है यहीं पे। हाँ, तुम देख पा रहे होंगे कि उसके जैसा ही है, है या नहीं। तो ये कौन है फिर, P कौन है इस केस में बेटा? P जो होगा वो होगा in centre, in centre of a triangle, triangle ABC। जो ट्रायंगल ABC है ना उसका P जो है वो इन सेंटर होगा बेटा, ठीक है। तो ऐसे, अ, जैसे कुछ ऐसे अगर एक्सप्रेशन कभी आए तो उन्हें इस टाइप से ब्रेक कर लो, चीजें मिल जाती हैं। ऑलराइट, तो जैसे, अ, सेंट्रोइड होता है A plus B plus C by three, ऐसे ही यहाँ पे भी ये इस टाइप से ही होता है जैसे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में हमने पढ़ा था। ऑलराइट, तो जल्दी से इसको कॉपी कीजिए।